Hello friends, welcome to Sanath easymind tutorials. सभी का स्वागत करता हूं एक और नए video में, जहां पे मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं एक बढ़िया जॉब अपडेट जो कि है Central Govt की तरफ से, बिल्कुल 100% परमानेंट सरकारी नौकरी दोस्तों। अभी फ़िलहाल में एनबीई और आईसीसीआर एग्जाम के बाद ये लगातार तीसरा अपॉर्चुनिटी आपके पास, जो कि आप हाथ से जाने नहीं दे सकते हैं दोस्तों। बहुत ही बढ़िया जॉब है, Assistant का जॉब है दोस्तों, और आईसीएमआर में निकला हुआ है। तो हम जानते हैं, इस video में जानेंगे पूरे जॉब के डिटेल में, जॉब के बारे में, और जॉब का सैलरी क्या रहेगा, उसका मोड ऑफ एग्जामिनेशन क्या रहेगा, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगा और सारी बातें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को। उससे पहले जिन लोगों ने भी Sanath easymind tutorials को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिए और आगे आने वाले सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे। और TELEGRAM ग्रुप में आप जुड़ सकते हैं यहाँ पर, और फेसबुक ग्रुप में जुड़ सकते हैं, और इंस्टाग्राम में भी हमको फॉलो कर सकते हैं। चलिए जानते हैं जॉब के बारे में। देखिए दोस्तों, आईसीएमआर की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल कर आ रहा है, जो कि है Assistant पोस्ट के लिए। ग्रुप बी का एग्जाम है, ठीक है, ग्रुप बी लेवल का है, लेवल 6, और इसको कंडक्ट करवाएगी PGIMER Chandigarh. Okay, चलिए जानते हैं जॉब के बारे में। ये देखिए इंपॉर्टेंट डेट्स, जो कि है सेवेंथ नवंबर 2020 को इसका ओपनिंग डेट था। रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है, आप लोग जाके इस वेबसाइट में विजिट करके अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और इसका लास्ट डेट है थर्ड दिसंबर 2020, ठीक है। और इसका एडमिट कार्ड 21 दिसंबर को जारी किया जाएगा और 3 जनवरी 2021 को, थर्ड जनवरी 2021 को इसका CBT एग्जामिनेशन होने को है दोस्तों, जो कि 80 मार्क्स का होगा। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपको जानना। देखिए लेवल 6 का पोस्ट है, ये पोस्ट के बारे में आपको बता चुका हूँ, 4200 ग्रेड पे का है और ये इसका पे मैट्रिक्स है, आप लोग देख सकते हैं 35,400 से लेकर 1,12,400। एज लिमिट क्या रहेगा दोस्तों, 30 साल का आपका एज लिमिट रहेगा, 30 से कम आपका उम्र होना चाहिए यहाँ तक, इस डेट तक। और मिनिमम एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है आपका 3 साल का बैचलर्स डिग्री होना चाहिए दोस्तों, किसी भी स्ट्रीम में, किसी भी यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट से। इससे ज़्यादा अगर आपका डिग्री है, जैसे कि किसी का बीटेक है, तो वो लोग भी बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। शर्त यह है कि आपका, आपके, आपके पास आपका प्रोविजनल मार्कशीट होना चाहिए दोस्तों इस डेट तक, ओके। और आपको इसका वर्किंग नॉलेज चाहिए कंप्यूटर में, जो कि है एमएस ऑफिस और पावर पॉइंट का। ये दोस्तों सभी के पास जनरली होता ही है, ओके। चलिए चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट में, जो कि है एज रिलैक्सेशन। तो एज रिलैक्सेशन जो S C, S T, O B C, P W B D और इन कैटेगरीज के लिए पूरा गवर्नमेंट, Central Govt की तरफ से जो मिलता है, वही नॉर्म्स यहाँ पे भी एप्लीकेबल है दोस्तों। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, डिटेल्स ऑफ वैकेंसी के बारे में जानते हैं। तो पोस्ट Assistant का है, टोटल 80 वैकेंसीज है यहाँ पे। और यहाँ पे देखिए हर कैटेगरी वाइज उन्होंने वैकेंसी दे दिया है दोस्तों। 33 कैटेगरीज आपका अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, 8 है ईडब्ल्यूएस में, ओबीसी में 21, एसटी में 6 और एससी में 12 और पीडब्ल्यूबीडी के लिए 4 वैकेंसीज हैं दोस्तों।
अगला देखिए दोस्तों, एग्जामिनेशन पैटर्न क्या होगा, तो इसमें चार सेक्शन रहेगा आपका, रीजनिंग, जीए, क्वांट और इंग्लिश। सभी में 20 क्वेश्चंस रहेंगे आपके और 20 मार्क्स का टोटल ड्यूरेशन 80 मिनट का एग्जाम आपका होगा। इंपॉर्टेंट ये है कि दोस्तों 0.25 मार्क्स का नेगेटिव मार्किंग होगा। ओके, और 80 मार्क्स वेटेज आपका रहेगा सीबीटी में, तो 80 is to twenty ratio रहेगा, इसमें 80 मार्क्स आपका सीबीटी का होगा और 20 मार्क्स जो है आपका Skill test का होगा। ओके, अगला देखिए दोस्तों जो कि है रिटन एग्जामिनेशन जो होगा सीबीटी होगा सारे पोस्ट के लिए ओनली इंग्लिश लैंग्वेज में ही कंडक्ट किया जाएगा। उन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है अपने official notification. अगला देखिए रिटन एग्जामिनेशन जो है उसका 50% आपको क्वालिफिकेशन मार्क्स चाहिए अनरिजर्व के लिए, मिनिमम 50% मार्क्स आपको लाना पड़ेगा अनरिजर्व, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। और बाकी जो कैटेगरी है एससी, एसटी, पीडब्ल्यूबीडी उसके लिए 40% है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स। इसके बाद आपको Skill test के लिए डायरेक्टली बुलाया जाएगा। ओके दोस्तों, तो देखिए ये है सिलेबस आपका, जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चंस, जीए का क्वेश्चंस, मतलब यहीं से आएगा आपका, जो कि एसएससी का जनरल सिलेबस है वही सेम फॉलो होगा, क्वांट में भी वही रहेगा और इंग्लिश का भी वही रहेगा। तो सिलेबस आप लोग चेक कर सकते हैं, डिटेल नोटिफिकेशन मैंने आपका डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया है। ओके, अगला देखिए एग्जामिनेशन सेंटर। तो एग्जामिनेशन सेंटर लगभग हर जगह में आपका है, तो कहीं से भी आप लोग बिलोंग करते हैं आप लोग इजीली उस जगह का सेंटर देके आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ज़रूर से अप्लाई कर लेना और ज़रूर से इसको चेक कर लेना दोस्तों। ओके, ये देखिए एप्लीकेशन फीस क्या रहेगा आपका, ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फीस रहेगा S C, S T, E W S और वुमेन कैटेगरी के लिए। और पी डब्ल्यू बी डी के जो लोग हैं उनको कोई फीस नहीं रहेगा, उनको एग्जेम्पशन मिल जाएगा। और पंद्रह सौ रुपये आपका रहेगा सारे अदर कैटेगरीज के लिए। ओके, ओबीसी और जनरल कैटेगरी वालों के लिए। और मोड ऑफ पेमेंट आप लोग डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग से कर सकते हैं दोस्तों। ओके, अगला देखिए अप्लाई कैसे करना है आपको। तो अप्लाई आप मैंने पहले बता दिया आपको कि I C M R dot nic dot in और इस वेबसाइट में जाकर आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो ज़रूर से अप्लाई कर दीजिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया जॉब अपडेट है, बहुत ही बढ़िया मौका है आपके लिए। और इसके लिए जो Skill test है, Skill test का क्या होगा, कैसे क्राइटेरिया होगा, वो मैंने कल ही video बनाया था। सारे exams के Skill test के लिए वो इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटजी, तो आप लोग वहाँ से जाके Skill test के लिए video ज़रूर से चेक कर लेना। और जो भी जीके का क्वेश्चन है और बाकी जो भी क्वेश्चंस इसमें आने वाला है एग्जामिनेशन में, उसका प्रिपरेशन स्ट्रेटजी क्या रहेगा क्या नहीं, सब चीज़ का video मैं आपको तुरंत यहाँ पे जल्दी ही जल्दी अपलोड करने वाला हूँ दोस्तों, बनाने वाला हूँ। तो चैनल पर जुड़ जाइए, TELEGRAM ग्रुप में जुड़ जाइए, डिस्कशन TELEGRAM ग्रुप है और ये पब्लिक TELEGRAM ग्रुप है और ये फेसबुक का ग्रुप है और इंस्टाग्राम का भी ये लिंक है। ओके दोस्तों, तो जुड़ जाइए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, तो आपका भी अच्छा हो जाएगा और मेरे लिए भी मोटिवेशन मिल जाएगा दोस्तों। ओके, तो मिलते हैं अब अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।